नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keystosuccess में। आज का वीडियो mp police का जो फिजिकल होने वाला है जून में, मई से स्टार्ट हो रहा है और जून में तक चलेगा ये, ठीक है। तो उसके लिए लेटेस्ट न्यूज़ क्या है, एमपी हाई कोर्ट ने क्या आदेश पारित किया है, खासकर ex-serviceman वालों के लिए जो तैंतीस याचिका लगी थी उसके लिए, और cut off के लेकर की जानकारी। और इसके अलावा हम इसमें फिजिकल के बारे में बताएंगे आपको कि किस तरीके से आपको निकालना चाहिए, उसकी योग्यता क्या है, उसमें कितने टाइम में निकालना चाहिए, कितने टाइम में नहीं, और कौन कौन सी स्ट्रेटजी आपको फिजिकल के दौरान अपनानी चाहिए जिससे कि आप फिजिकल में फेल ना हो। क्योंकि आपको पता है पहला पेपर निकालने के बाद छः हज़ार लोगों का सिलेक्शन हुआ है और उसमें से जो 600 पोस्ट थी ex-serviceman के लिए, उसमें से सिर्फ छः लोगों का ही सिलेक्शन हुआ है। तो वो किस तरीके से क्या हो गया उसके बारे में बात कर लेते हैं आगे, और आगे हाई कोर्ट ने क्या बोला उसके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो किन किन बातों को फिजिकल के लिए ध्यान रखना है उस बात उसको भी देख लेंगे, और गर्ल्स के लिए फिजिकल में आ, क्या रिक्वायरमेंट होती है और क्या आपकी अप्रोच होना चाहिए, किस तरीके से आप क्या कोई जैसे एक कई लोगों का इंजेक्शन लेने की प्रथा चालू हो गई है, कुछ लोग रेड बुल पीते हैं, इस टाइप की कुछ चीज़ें लेते रहते हैं, तो क्या वो फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है उसके बारे में बात कर लेंगे। तो चलिए पहले अपन ex-serviceman वालों के लिए जो आई है बात उसको देख लेते हैं हाई कोर्ट के तहत। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये भोपाल का दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर है और ये देख लीजिए डेट आज की है, ठीक है। इसके बारे में क्या बात की गई है, आरक्षक भर्ती प्रक्रिया की लिखित परीक्षा के cut off marks पेश करो, हाई कोर्ट ने ऐसा बोला। और ऐसा क्यों बोला उसके पीछे का कारण जान लेते हैं। बात ये ऐसी है कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड मतलब पीईबी को निर्देश दिया है कि राज्य में पुलिस आरक्षकों की भर्ती प्रक्रिया के तहत हुई लिखित परीक्षा के cut off marks कोर्ट के समक्ष पेश करें, ठीक है, कोर्ट के समक्ष पेश, पेश करना है। जस्टिस संजय द्विवेदी की पीठ ने बारह मई तक की मोहलत दी इनको, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, सौ रिटायर्ड फौजियों ने चयन में खुद के आरक्षण को दरकिनार करने को लेकर के याचिका लगाई थी। प्रदेश में छः हज़ार आरक्षक भर्ती होने हैं, ठीक है, छः हज़ार पद थे कुछ। प्रथम चरण में तीस हज़ार उम्मीदवारों का दूसरे चरण के लिए चयन हुआ, तो लाखों लोगों ने फॉर्म भरा है, उसमें सिलेक्शन कितने लोगों का हुआ फिजिकली के लिए, तीस हज़ार लोगों का हुआ। इसके बाद क्या हुआ कि लेकिन इनमें महज छः ex-serviceman है। और अभी बात कर लेते हैं कि छः सौ पोस्ट लगभग रिजर्व थी किसके लिए, ex-serviceman के लिए, जिसमें सिर्फ छः ex-serviceman ही सेलेक्ट हुआ है। तो ऐसा कैसे हो गया? तो तर्क दिया गया है कि ex-serviceman के पदों को सामान्य अभ्यर्थियों द्वारा नहीं भरा जा सकता। इसका मतलब यह है कि जब छह सौ पद है उसमें सिर्फ जब छः को ही फिजिकल के लिए बुलाया तो बाकी के पद किसी न किसी कैटेगरी के द्वारा भर दिए गए या वो जनरल के द्वारा भर दिए गए। तो ये कैसे हो सकता है, जब रिजर्व है तो उसमें आप किसी अनरिजर्व को कैसे डाल सकते हैं? तो ये जो कि सरासर बहुत अन्याय है। तो, तो जैसे कि यहाँ पे हेडिंग देख रहे हैं जी न्यूज़ की, जो कि पुरानी है, ठीक है, कि मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट आरक्षक भर्ती को लेकर हाईकोर्ट का बड़ा आदेश जानिए अब क्या होगा। तो क्या बात हुई थी, वो इसी वही बात थी कि छः हज़ार भर्ती पद थे भर्ती के, लेकिन क्या हुआ कि उसमें आर जो भूतपूर्व सैनिक थे उसको लेकर के आ, सही प्रोसेस को अपनाया नहीं गया, इस वजह से उनके द्वारा तैंतीस याचिका लगाई गई। तो उसके ऊपर हाईकोर्ट का क्या आदेश है वो देख लेते हैं, ठीक है।
तो इस तरीके से आपको सीना नहीं फुलाना है, सीना फुलाने का एक अच्छा तरीका आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें यहाँ पर ये बोल रहा है जैसे कि मध्य प्रदेश में चल रही छः हज़ार छः हज़ार पदों पर आरक्षक की भर्ती प्रक्रिया अब मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के अधीन होगी, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लियर कट हो गया और हाईकोर्ट ने ही कट ऑफ मांग दिया कि आखिरकार ऐसा कितना कट ऑफ गया कि एक्स सर्विसमैन के सिर्फ छः सौ पदों पर छः लोग का सिलेक्शन हुआ। तो वो प्रोसेस अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा उसके बाद, ठीक है। तो सुनवाई के बाद मध्य प्रदेश शासन को समेत मध्य प्रदेश व्यावसायिक परीक्षा मंडल को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। इसके साथ ही कोर्ट ने आदेश दिया कि आरक्षकों की भर्ती प्रक्रिया हाईकोर्ट के अंतिम आदेश के अधीन होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर न्यूज़ क्या है कि कोर्ट में लगाई गई तैंतीस याचिका है। कितनी याचिका लगाई गई थी? तैंतीस लगाई गई थी, जो जो कि छः सौ एक पद जो एक्स सर्विसमैन के थे, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है छः हज़ार पद थे टोटल, उसमें छः सौ एक एक्स सर्विसमैन के थे और तीस हज़ार लोग को बुलाया फिजिकल के लिए, उसमें सिर्फ छः लोग, तो ये एक्स सर्विसमैन के लिए शामिल नहीं थे इतने, है ना। तो याचिका में पेश किए गए आंकड़े, आंकड़े पेश कर दिए गए याचिका जो लगाई इनके द्वारा कि भाई इतने पद थे, इतने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, तीस हज़ार लोगों का उसमें, लेकिन किसी को भी शासन ने पात्र नहीं माना है। और जो एक्स सर्विसमैन वाले थे क्यों नहीं माना है? जब आपने आरक्षण दिया, आपने प्रोसेस चालू किया, आपने ही आपकी तरफ से सर्विस दी है, तो उसके बाद आप ले क्यों नहीं रहे? तो इसके समय में संबंध में हाईकोर्ट ने जवाब तलब किया दोनों से, बोर्ड से भी और आ, सरकार से भी, ठीक है। तो अब मामले की अगली सुनवाई कब होगी? पाँच मई को। और फिजिकल के बारे में बात कर लेते हैं आप। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि फिजिकल कब से कब तक होना है। ये होना है छः स्थानों पर, आपको पता है कि भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, ये ऐसे छः स्थानों पर होगा, जो कि नौ मई से 2022 से लेकर के पाँच जून 2022 तक प्रतिदिन साढ़े सुबह साढ़े छः बजे चालू होगा, ठीक है। और इसमें क्या क्या होता है फिजिकल में तो सभी को पता है वैसे, लेकिन तब भी जो नए लोग हैं, शायद जो लोग नए लोग वीडियो देख रहे हैं और वो भविष्य में तैयारी करना चाह रहे हैं तो उनको पता चल रहा है कि आठ सौ मीटर की दौड़ होती है, लंबी कूद होती है, ठीक है, और कितनी होती है लंबी कूद उसके बारे में बता देंगे। गोला फेंक कितने वजन का फेंकना है, लड़कों को कितना फेंकना है, लड़कियों को कितना फेंकना है, उसके बारे में बात कर लेंगे। तो आपकी डेट क्या है, नौ मई से लेकर के पाँच जून को, और पाँच मई को आपको सुनवाई आपको बता दिया गया है, ठीक है। तो वो सुनवाई होती रहेगी। आप लोग जो लोग एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी से नहीं आते वो लोग अपनी तैयारी पे ध्यान दें। एक्स सर्विसमैन वालों को राहत मिल जाएगी, आप लोग चिंता मत कीजिए, क्योंकि सरकार के द्वारा यहाँ पे सरकार की गलती सीधी दिख रही है, ठीक है। अब साढ़े छः बजे से अभ्यर्थियों को वहाँ पहुँचना है, तो इसके बारे में स्ट्रेटजी आपको बता दी जाएगी। स्ट्रेटजी बताने से पहले दो तीन चीज़ और देख लेते हैं अपन कि पहली बात तो ये है कि हाइट के बारे में बात कर लेते हैं कि जो जनरल और ओबीसी की हाइट 168 सेंटीमीटर चाहिए होती है, S C S T category के लिए 160 सेंटीमीटर चाहिए होती है, ठीक है। और फीमेल्स की भी एक सौ पैंसठ से एक सौ सिक्सटी सिक्स तक होती है, ठीक है। तो ज़्यादा कोई गंभीर समस्या नहीं है। तो अगर हाइट बढ़ाना है आपको और एक दो इंच से आप लोग मात खा रहे हैं तो इसके लिए मैं सबसे अच्छी चीज़ आपको बता देता हूँ कि पुलअप्स जो होती है ना, एक पुलअप्स होती है और एक चीनअप्स होती है, ठीक है। दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। तो चीनअप्स मतलब जो फ्रंट हैंड आपके जो चीन होगा वो आप मतलब सामने साइड में बार के सामने आएगा, और वहीं आप पुलअप्स जो होती है वो बैक साइड में आपका जो विंग्स वाला एरिया होता है, जो शोल्डर जिसके ऊपर वर्क होता है, ये दो चीज़। तो ये दोनों चीज़ से काफ़ी आपकी बढ़ेगी। और आपको आसन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप वृक्षासन कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आप ताड़ासन कर सकते हैं। तो ये दो आसन आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अगर आप लोग भविष्य में भी तैयारी करना चाह रहे हैं तो ये दो आसन और वो दो एक्सरसाइज को आप कंटिन्यू करेंगे तो निश्चित तौर पर आपकी हाइट बढ़ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि शारीरिक दक्षता के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में होता क्या है। तो 800 मीटर की दौड़ होती है जिसमें पुरुष होते हैं दो मिनट पैंतालीस सेकंड में दौड़ना पड़ता है और महिला को चार मिनट में दौड़ना पड़ता है। तो इसके लिए स्ट्रेटेजी यहीं पे बता देता हूँ मैं कि दो मिनट पैंतालीस सेकंड में, मतलब अभी देखिए अभी आपने टाइम लगाना तो काफ़ी दिनों से वैसे चालू कर दिया है, लेकिन अपनी कोशिश ये होना चाहिए कि दो पैंतीस से लेकर के दो चालीस में आपका आना चाहिए और आसानी से आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। जितने भी ग्राउंड है सबके छोटे होते हैं। आप लोग मारते हैं 400 मीटर का जो ग्राउंड होता है उसमें मारते हैं, लेकिन वहाँ जो होता है 350 से लेकर के 375 मीटर तक का ही ग्राउंड होता है, ठीक है। तो आसानी से हो जाएगा। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि अगर आपका जो टाइम है, ठीक है, अगर टाइम आपका जैसे उन्होंने बोला साढ़े छः बजे है, तो अब जो समझदार लोग जो इस वीडियो को देखेंगे वो उन लोग का कितने अच्छे से फिजिकल निकलेगा वो मैं बता रहा हूँ आपको कि साढ़े छः से अगर आप लोग साढ़े नौ या दस बजे तक रिपोर्टिंग कर देते हैं वहाँ पर, ठीक है, साढ़े दस तक रिपोर्टिंग कर देते हैं, तो ये मान लीजिए कि आपका बारह बजे से पहले पहले फिजिकल हो जाएगा। और जिन लोग का बारह बजे से पहले फिजिकल हो रहा है वो डेफिनेटली क्वालिफाई कर जाएंगे, क्योंकि माहौल ठंडा रहता है, ठीक ठाक रहता है। अगर मौसम ठीक रहा, आप लोग के फेवर में रहा तो आसानी से निकल जाएगा। अन्यथा क्या होगा, और इसमें एक प्रो, एक और बात होती है कि जो जितना जल्दी रिपोर्टिंग करता है उसके डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा पहले तेज मतलब चेक होते हैं, फिर उसके बाद वो उसका नाम लिख लिया जाता है, फिजिकल एफिशिएंसी देख ली जाती है कि चीज़ सीना फुला कर देख लिया जाता है, है ना, ये सब चीज़ें हो जाती है। तो ये सब चीज़ें होने के बाद अब सीना भी आपको फुलाना है पाँच सेंटीमीटर तक, तो किस तरीके से फुलाएंगे आप लोग, है ना। ये जैसे आपने फोटो देखी थी कि वो सीना सामने बढ़ा रहे थे, ऐसे नहीं करना है आपको, पूरी सांस भरना है आपको, पूरी सांस मतलब आपका फेफड़ा पूरा तरीके से फुल हो जाना चाहिए सांसों से, तो इस तरीके से आपको भरना है और उसकी प्रैक्टिस करेंगे आप एक दो बार। तो पहले नॉर्मल चेस्ट रखिए अपना, ठीक है, फिर उसके बाद आपको पूरी सांस भरना है और उस सीना को बाहर साइड निकालना है, ठीक है। और अगर आपका चेस्ट कम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग अभी से आ, कोशिश करेंगे कि भाई पुशअप्स मार लेंगे। पुशअप्स तो आपको समझते ही होगा, पुशअप्स मार लेंगे तो जैसे पचास पचास भी पुशअप्स मारते हैं, पचास सौ, तो आप लोग के लिए अच्छा होगा। उसमें हैंड्स में पावर भी आ जाएगी। गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए बोल रहा हूँ कि पुशअप्स आपको पचास से सौ के बीच में मारने की कोशिश करें। इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको गोला फेंक में बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि हैंड्स में पावर आ जाएगी और जब हैंड्स में पावर आ जाएगी ना तो आप गोला आसानी से फेंक देंगे। तो आपकी स्ट्रेटेजी ये होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि बारह बजे के बाद जो लोग रिपोर्टिंग करेंगे उन लोगों के लिए सबसे बड़ी गंभीर समस्या क्या है। अगर आपका चार बजे तक हो रहा है, बारह बजे रिपोर्टिंग कर रहे हो और बारह से चार या पाँच बजे तक का अगर आप रिपोर्ट इसके बीच में आपको फिजिकल हो रहा है तो फिर आपको पता है कि इतनी भीषण गर्मी में काफ़ी कुछ नुकसान हो जाता है। तो ये इसलिए कोशिश करना कि बारह से पहले आपको साढ़े छः, सात, आठ बजे पहुंच जाइए, रिपोर्टिंग कर दीजिए, लाइन में लग जाइए, किसी को भेज दीजिए, जो करना है कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको पाँच बजे से पहले करना है और पाँच बजे के बाद अगर आपका हो रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। तो अपने को बारह से चार के बीच में थोड़ा बचने की कोशिश करना है कि इस बीच में ना हो। और अगर नंबर आ ही गया है तो आप जैसे कुछ लोग बोल रहे थे कि भैया हम तो रेड बुल पी लेते हैं, रेड बुल आपको पता है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग होती है, काफ़ी एनर्जेटिक होती है, तो पी सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं है।
एक दिन में तो कोई नुकसान होगा भी नहीं, लेकिन एनर्जी आ जाती है तो उससे कुछ लोगों को बहुत फ़ायदा होता है। अब बात करें इंजेक्शन, कई लोग पावरफुल इंजेक्शन लगवा लेते हैं, ठीक है, सौ डेढ़ सौ रुपये का, उससे पेन किलर, एक पेन किलर टाइप का एनर्जी प्रोवाइड कराता है वो, उस टाइप का इंजेक्शन होता है। तो कई लोग तो लगाते हैं और हर बार लगाते हैं, मतलब जो कांस्टेबल का हो या किसी प्रकार का फिजिकल हो उसमें वो लोग लगाते हैं। एक दिन में कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन फिर भी नहीं लगाना चाहिए। किसी प्रकार की मेडिकल अगर रिपोर्ट निकलवाई जाती है तो उसमें प्रॉब्लम हो जाएगी आपको, है ना। तो कई बार ऐसे केसेस में फंस जाते हैं लोग। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोग इंजेक्शन लगाइए, लेकिन आप लोग अपने हिसाब से समझदार हैं, देख लीजिएगा, आपको जो भी करना है कर सकते हैं। मेरा काम था बताने का। अब महिलाओं की बात कर लेते हैं कि भाई चार सौ मीटर की जो चार मिनट का दौड़ने का है तो आप आसानी से दौड़ लेंगे, कोई समस्या नहीं है। तीन तीस में भी लड़कियां आसानी से निकाल लेती है। आठ सौ मीटर है तो आपको क्या करना है कि आपको हिम्मत नहीं हारनी है, ठीक है। आप लोगों ने जितनी तैयारी की हो बहुत अच्छी बात है। कोशिश कीजिएगा कि अभी वेट अपने को नहीं बढ़ना चाहिए, अगर जितना है तो कांस्टेंट रहे, ठीक है, कांस्टेंट रहना चाहिए। या फिर एक दो किलो अगर कम भी हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो आपके लिए अच्छी है, क्योंकि बॉडी खींचने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। और जब एक राउंड हो जाता है तो आपको ऐसा नहीं कि आप हिम्मत हार रहे हैं, आप में से नहीं हो पाएगा, इस टाइप का कोशिश ना करें। सांसों के ऊपर मूल ध्यान जो होता है वो सांसों पर रखना होता है रनिंग में, ठीक है। पहले राउंड में कोशिश करें कि नाकों नाक से ही लेना है आप लोगों को सांस, है ना, नाक से लीजिए, नाक से लीजिए, जब तक नाक से बन सकती है नाक से लेना, नाक से छोड़ना। जब आपको लग रहा है कि अब नहीं हो पाएगा नाक से छोड़ना, तो आप कीजिए मुंह से छोड़ना चालू कीजिए, मतलब नाक से लेंगे, मुंह से थोड़ा थोड़ा छोड़ते जाइए, नाक से लीजिए। फिर उसके बाद एक से डेढ़ राउंड के आसपास जब आता है तो कोशिश कीजिए कि नाक और मुंह दोनों से लीजिए, दोनों से छोड़िए, ठीक है। ये एक प्रॉपर सांस लेने का तरीका होता है, जिससे कि आप अगर आपका सांस भर रहा है या किसी प्रकार की समस्या हो रही है तो आप वहाँ से निजात पा सकते हैं और आसानी से आठ सौ मीटर क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं गोला फेंक की। तो गोला फेंक एक तो पुरुषों में सात सात किलो दो सौ साठ ग्राम का है और उन्नीस फीट फेंकना है। वहीं महिला को चार किलोग्राम का है और पंद्रह फीट फेंकना है। तो ये लोग कौन लोग फेंक पाएंगे, जिसके हैंड्स में और शोल्डर में पावर है, खासकर शोल्डर का वर्क होता है, ठीक है। शोल्डर के लिए आपको बोला कि पुशअप्स या पुलअप्स आप मारेंगे तो आसानी से आपका शोल्डर अच्छा स्ट्रांग हो जाएगा। पचास पुशअप्स अगर लड़कियां भी मारती है, बॉयज़ तो फिर बॉयज़ के लिए तो सौ से डेढ़ सौ मैं बोलूँगा, रिकमेंड करूँगा कि इतने पुशअप्स मारिए, आसानी से आपका शोल्डर अच्छा मजबूत हो जाएगा। और पुलअप्स की बात कर लेते हैं तो पुलअप्स कोशिश कीजिए दस से तीस के बीच में मारना है पुलअप्स अपने को। कितने भी सेट बना सकते हैं आप लोग, सेट बना करके मारना है, ऐसा नहीं बोल रहा मैं कांस्टेंट आपको नहीं मारना डेढ़ सौ है ना। पहला सेट मान लीजिए भाई मैं पाँच मारूंगा, फिर मैं तीन मारूंगा या दो मारूंगा, पुलअप्स की बात कर रहा हूँ। और अपने पुशअप्स की बात कर ले तो पहले सोच लीजिए कि भाई मैं पंद्रह मारूंगा, फिर दस मारूंगा, फिर बारह मारूंगा, ऐसा आप सेट बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे, ठीक है। तो इससे हैंड्स पे पावर आएगी, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। कलाई का अच्छे से यूज़ होना चाहिए, पूरा शोल्डर का पावर आना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप वहाँ डिस्क्वालीफाई हो जाए, हालांकि डिस्क्वालीफाई हो भी जाते तो एक दो बार आपको तीन अटेम्प्ट रहता है उसमें, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब लंबी कूद की बात कर लेते हैं तो लंबी कूद पुरुषों के लिए तेरह फीट और महिलाओं के लिए दस फीट है, ठीक है। तो जंपिंग जैक्स कीजिए और जो अपना जैसे मान लीजिए स्टेयर्स है, ये स्टेज है, ये स्टेयर्स है, तो अगर आप यहाँ पर खड़े हैं तो यहाँ से आप यहाँ जंप करने की प्रैक्टिस कीजिए, तो क्या होगा, इससे आपका जंपिंग की अच्छी जो एक्सरसाइज होती है वो मेन यही मानी जाती है कि आपको एक ज़मीन से लेकर के आप एक स्टेज के ऊपर खासकर एक दो फीट का हो तो उसके ऊपर हाइट में कूदना है, इस प्रकार कीजिए। और आपको क्या करना है, स्प्रिंट जो होता है स्प्रिंट मारेंगे सौ मीटर का या पचास मीटर का, तो निश्चित तौर पर क्या होता है लॉन्ग जंप में भी फ़ायदा होगा आपको और उसमें भी फ़ायदा होगा रनिंग में। तो पचास मीटर का स्प्रिंट लेंगे या फिर आपको बीस से तीस मीटर का ही स्प्रिंट लेना होता है लंबी कूद में, तो जितना ज़्यादा आपका पेस होगा उतना अच्छा आपके लिए लंबी कूद आप कूद पाएंगे। तो इसमें यही चीज़ आपको देखने की ज़रूरत थी, ठीक है। तो फिजिकल की स्ट्रेटजी के बारे में आपको बता दिया गया है कि किस तरीके से आपको करना चाहिए। कंटिन्यू कीजिए, टाइमिंग लगाइए, ठीक है। टाइमिंग और टाइमिंग के बाद में मैं बात कर लेता हूँ, खा, खासकर उन लोग के बात कर लेते हैं कि जो बारह से चार के बीच में जिन लोग का फिजिकल हो सकता है, ठीक है। वैसे कुछ लोग अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में भी हो जाता है ऐसा सोचते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है, जो पहले रिपोर्ट पहले आओ पहले पाओ वाला काम है। आप पहले रिपोर्ट करेंगे तो आपका जल्दी से जल्दी फिजिकल हो जाएगा। बारह से पहले ठंडा मौसम में होगा तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जो बारह से चार लोग के लिए उन लोग के लिए बता देते हैं, उन लोग को घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। जो लोग बारह से चार के बीच में अगर जिनका फिजिकल फंस रहा है उन लोग के लिए मैं कहना चाहूँगा कि अभी अपने पास टाइम है तो अपन क्या कर सकते हैं पता है, सुबह नौ बजे के बाद आप फिजिकल करेंगे, नौ से लेकर के बारह के बीच में आप फिजिकल की तैयारी करेंगे। और कभी-कभी आप क्या करेंगे, शाम को तीन से चार के बीच में भी एक बार दौड़ के आएंगे, टाइम लगाएंगे, और एक दिन आप क्या करेंगे एक से लेकर के दो के बीच में दौड़ने की कोशिश करेंगे। तीन अलग अलग आपको टेम्परेचर क्लाइमेट के बीच में अपने को दौड़ना, अपने बॉडी को उसके एडॉप्ट करना है और उस सिचुएशन को पहले ही फेस कर लेना है कि यार मैं वहाँ अगर ऐसी वर्स्ट सिचुएशन आ जाती है कि मेरे को दोपहर में दौड़ना पड़े वहीं की, तो निश्चित तौर पर मैं पहले से प्रैक्टिस कर किया हुआ हूँ। मेरा गला सूख सकता है, जो इतना ज़्यादा धूप होता है उसकी वजह से नाक कान गला सब कुछ सूख जाता है ना, आप थूक नहीं गिल सकते, आपका पूरा मतलब सांस सीना तक आपका सूख जाता है, तो आप उसको खींच नहीं पाते क्योंकि सांस नहीं ले पा रहे, वो फिर दर्द होता है, सांस लेते तो वो जब चुभती हुई सांसें जाती है तो उससे प्रॉब्लम होती है। तो ये प्रैक्टिस आप पहले कर लीजिए, इन लोगों के लिए खासकर बोलना चाह रहा था मैं, ठीक है। तो ex serviceman वालों के लिए सबसे अच्छी सुविधा की बात हो गई है कि आप लोग मतलब अब जो हाई कोर्ट का डिसीजन आया है वो आपके फेवर में ही है, तो निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा होगा। तो आप लोग तो ex serviceman वाले तो वैसे रनिंग कर लेते हैं, मैंने देखा क्योंकि उनका फिजिकल काफ़ी अच्छा होता है पहले से, लेकिन तब भी ओवर कॉन्फिडेंस में ना रहे, थोड़ा बहुत तो करते ही रहिए, ठीक है। Thank you so much for watching. और किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। और पुलिस की तैयारी कैसी करनी चाहिए, किस तरीके से करनी चाहिए, क्योंकि cut off के बारे में आप लोग पता है कि कई लोग का सत्तर पे हो गया, नहीं तो कई लोगों का सेवेंटी सेवन पे भी नहीं हुआ है ना। तो इस प्रकार की सिचुएशन ना आए। और आने वाले समय में जो आपके पद आने वाले छः हज़ार के आसपास लगभग, तो इसमें क्या है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का है, मतलब क्या है fifty fifty percent, fifty percent physical है और फिफ्टी परसेंट रिटन टेस्ट है। तो फिजिकल पहले से स्ट्रॉन्ग रखेंगे तो ये पार्ट अपना क्लियर हो जाएगा। और रिटर्न की बात करेंगे तो फिफ्टी परसेंट उसके बारे में अपन नेक्स्ट कभी और आसानी आराम से बात कर लेंगे, ठीक है। Thank you so much for watching. और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस प्रकार की न्यूज़ पाने के लिए। और mp police और एमपी मतलब मध्य प्रदेश में जितने भी एग्जाम होते हैं उन सब के लिए न्यूज़ पाने के लिए और कंटेंट पाने के लिए। Thank you so much for watching.